हाय एवरीवन, तो आज हम बनाने वाले हैं bread poha और bread upma. आप जो भी इसे कह सकते हो। ये होती है काफ़ी ज़्यादा मसालेदार और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी। तो चलो आज हम बनाते हैं the most easy recipe of bread, बिल्कुल इंस्टेंट वाली। तो ये है कुछ इंग्रेडिएंट्स जो मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक ब्रेड, जिसे मैं यहाँ पे कट करूँगी अच्छे से। आप चाहो तो इससे भी छोटा पीस कट कर सकते हो, बट मैंने इतना ही करा था। यहाँ पे दो लिया है, बट आप चाहो तो और भी ले सकते हो, जैसे कि मैंने लिया था टोटल एट पीस लिया था मैंने ब्रेड का। फिर इधर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे पैन में, आप चाहो तो कोई भी ऑयल कर सकते हो। फिर थोड़ा बटर, क्योंकि ये बनने वाली है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग सी, तो इसमें थोड़ा बटर भी जाना तो ज़रूरी है। तो ठीक है, ये ऑयल एंड बटर का मिक्स था। फिर अब इसमें थोड़ा मस्टर्ड सीड्स, फिर ये थोड़ा चटक जाए, मतलब इसे थोड़ा कुक हो जाने देते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा थोड़ा जिंजर एंड गार्लिक, बिल्कुल फाइन चॉप्ड। इसे भी हम थोड़ा सॉटे कर लेंगे। इसे हमें ओवर कुक नहीं करना, वरना ये काफ़ी अजीब सा टेस्ट देगा आपके पूरे इस ब्रेड पोहे को। फिर आएगा इसमें हमारा चिली, इसे भी हमें बिल्कुल लिटिल सॉटे करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि यहाँ पे हमारा जिंजर गार्लिक जल जाएगा वरना। फिर ये आ गया हमारा अनियन, इसे भी हमें बिल्कुल ट्रांसलूसेंट होने तक फ्राई करना है। फिर ये हम इसमें ऐड कर दिया है कैप्सिकम। आप चाहो तो ये ऐड भी कर सकते हो और फिर नहीं भी ऐड कर सकते हो, बट ये जितनी ज़्यादा वेजीज उतना ज़्यादा टेस्टी और उतना ज़्यादा हेल्दी भी। ये परफेक्ट breakfast हो सकता है। इसे भी हमें थोड़ा थोड़ा फ्राई करना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट, फिर इसे थोड़ा और फ्राई होने के लिए रखना है। फिर अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटोज़, ये तो बिल्कुल ही बिल्कुल मस्ट ही है। फिर हम करेंगे टमाटो को मिक्स सारे वेजेस के साथ। उसके बाद अब हम इसे कुछ देर तक के लिए ढक करके रखेंगे, तब तक ये हो जाएगा काफ़ी सॉफ्ट। हमें यहाँ पे फ्लेम ना बिल्कुल लो रखना है। अब टमाटर को सारे को हमने एक जगह रख दिया है, फिर हम इसे ढक देंगे लगभग बस थ्री टू फाइव मिनट्स के लिए, उससे ज़्यादा हमें बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इसे हमें मिक्स भी तो करना है। फिर अब ये देखो यहाँ पे थ्री टू फाइव मिनट्स हो चुका है, ये टमाटोज़ बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हमें बिल्कुल भी अच्छे से मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से। ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं यहाँ पे। इसे यहाँ पे हमें बिल्कुल अच्छे से फ्राई भी करना है ये, लेकिन फ्लेम एकदम मीडियम होना चाहिए यहाँ पे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा टर्मरिक, फिर थोड़ा रेड चिली पाउडर, जिससे थोड़ा कलर भी काफ़ी सुंदर आएगा टर्मरिक से। और ये आ गया हमारा मस्त सा मसाला, पाव भाजी मसाला और गरम मसाला, जो काफ़ी सारा फ्लेवर ऐड करेगा हमारे ब्रेड पोहे और ब्रेड उपमे, अब जो भी इसे बोलो।
तो बस इसे हमें यहाँ पे अच्छे से मिक्स करना है। फिर अब हम इधर ऐड करेंगे बिल्कुल थोड़ा सा, एकदम थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल हाफ कप, बस उतना ही। आप चाहो तो स्पून से कर सकते हो, बिल्कुल थ्री स्पून, उससे ज़्यादा नहीं। फिर बस देखो ये बिल्कुल ना मिक्स हो जाना चाहिए। मुझे यहाँ पे पानी का कोई अता पता नहीं दिख रहा, बस वैसा ही होना चाहिए। उसमें अब हमें मिक्स करना है ब्रेड को। बस ये अब मिक्स करना है इसे। ये काफ़ी सॉफ्ट सॉफ्ट सा, बिल्कुल ये बोले तो ना एकदम वन बाउल पाव भाजी टाइप्स है, एकदम अमेजिंग है ये, काफ़ी ज़्यादा। फिर हम इसे थोड़ा देर के लिए और ढकना है ताकि ये थोड़ा जूसी जूसी भी हो जाए, इसका सारा मॉइस्चर सारा ब्रेड सोख ले। फिर बस अब हमें इसे थोड़ा और मिक्स करना है ताकि सारे वेजीज इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए, सारा मसाला। अब इसे हम थोड़ा गार्निश करेंगे कोरिएंडर से। फिर आप इधर थोड़ा लेमन भी डाल लेना इसके ऊपर, तो ये बिल्कुल मज़ेदार लगेगी। देखो कितना ज़्यादा ही टेस्टी दिख रहा है ना, आप ज़रूर ट्राई करना ये। Thank you so much.